बूंदी अखिल भारती अबैडवा महासभा की ओर से आयोजित सामुहिक विवाह सम्मेलर में महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती ममता भूपेश ने शिर्कत करते हुए नए जीवन की शुरुवात कर रहे वर्वाधु को आशीरवात प्रदान किया बूंदी शेहर में आयोजित पैर्वा समाज के विवाह सम्मेलर में सम्मोधित करते हुए श्रीमती ममता भूपेश ने समाज के लोगों से अधिक से अधिक शिक्षित बनने पर जोर दिया उन्होंने संबोधित करते हुए कहा कि आज के युग में जहां लोग शादियों में लाखो करोडों रुपए बरबाद कर देते हैं, कई जगे पर तो लोग अपनी शान शौकत दिखाने के लिए उदार रुपए लेकर शादी समारोह आयोजित करते हैं, यह कताई उचित नह ही हैं, उन्होंने कहा कि सामुहिक विवाह सम्मेलन के जरिये शादियां करना फजूल खर्चे को रोकने का बहुत बड़ा संदेश हैं, बैडवा समाज की ओर से आयोजित सामुहिक विवाह सम्मेलन में 50 से अधिक जोडे एक दूसरे के हमसाफर बने इस दोरान पूर्व मं सत्ये इंद्रमीना व समिथी बेर्वा समाज के नेताओं ने भी संबोधित किया